एक फैक्टरी में भीशन आग लगने की घटना सामने आई है यह फैक्टरी थर्मकोल की फैक्टरी बताए जारी है यहाँ पर थर्मकोल बनाने का काम होता था और इस वक्त दमकल विभाग की आठ गाडियां मौके पर मौझूद है और आग पर काबू पाने की कोशिश लगातार जारी है दमन की यह घटना है जहाँ पर एक थर्मकोल बनाने की फैक्टरी में आग लगी है और दमकल विभाग की आठ गाडियां मौके पर मौझूद है जो की इस भीशन आग पर काबू पाने का काम इस वक्त कर रही है आग काफी भीशन बताई जा रही है और तस्वीरों के जरीए यह साफ भी है इसी के चलते आठ गाडियां दमकल विभाग की मौके पर मौझूद हैं जो इस वक्त खोशिश कर रही है कि इस आग पर काबू पाया जाए और उसके बाद आग लगने के कारण की जो जाच परताल है वो होगी और साथ ही क्या कुछ नुकसान हुआ है उसकी तस्वीर भी साफ को पाएगी दमन की एक पैक्टरी में आग की यह तस्वीर है यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जो मौके से आई है एक तस्वीर में वो फैक्टरी आप देख सकते हैं जहां पर काला धुआ उट रहा है और दूसरी तरफ आग की लप्ते भी साफ नजर आ रही है पाएब ब्रिगेड की आठ गाड़ियां इस वक्त मौके पर मौझूद है जो आग पर काबू पाने की कारवाई में लगी हुई है एक थर्मकॉल बनाने की फैक्टरी में दमन में यह आग लगी है और भीशन लप्ते साफ नजर आ रही है कि काफी ज्यादा आग लगी है और इस पर अभी काबू नहीं पाया गया है